नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इंडियन Knowledge show में और मैं एक लेकर आया एक नई वीडियो आपके लिए। दोस्तों, आप बहुत से डिफेंस चैनल पे आप देख रहे होंगे कि कोई बता रहा है कि F-21 को बिल्कुल नहीं लेगा, कोई कह रहा है कि राफेल जाएगा, कोई बोल रहा है कि ग्रिपेन लेंगे। लेकिन दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल कंफर्म कर दूंगा, इस बात से आपको संतुष्ट कर दूंगा अपने फैक्ट से कि भारत F-21 ही लेगा। चाहे आप कितने भी आप टेक्निकल स्पेसिफिकेशन देख ले, कुछ भी देख ले, भले ही वो सबसे पीछे खड़ा हो, लेकिन भारत F-21 के लिए ही जाएगा। इसके लिए मैं आपको पूरे फैक्ट दूंगा और आपको पूरा रीज़न भी बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, लेकिन पहले आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अच्छी लगे डिसलाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में हमें अपने अनुभव को बताइएगा ज़रूर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपने बहुत से जो डिफेंस चैनल्स हैं उन पर देखा होगा कि राफेल्स, राफेल एक बहुत ही अच्छा एयरक्राफ्ट है, वो कम से कम 4.5 पीढ़ी का है, जबकि F-21 तो था तीसरी चौथी जनरेशन का है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूं कि F-21 भारत सिर्फ इसलिए नहीं ले रहा कि वो उसे युद्ध में इस्तेमाल करेगा, इसके पीछे की एक बहुत बड़ी पॉलिटिक्स भी है। दोस्तों, पहले भारत क्या करता था कि रशिया से अपने ज़्यादातर वेपन खरीदता था, लेकिन क्योंकि भारत के पास अमेरिका का ऑप्शन नहीं था और अमेरिका नहीं भारत को अपने वेपन्स देता था। दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूं, अगर कोई देश रशिया और अमेरिका से वेपन लेता है तो उनमें डिफरेंस क्या आता है। अगर आपने रशिया से मान लो भारत ने लिया Sukhoi thirty M, thirty five M K I, तो वो उसने भारत को भी दिया और चीन को भी दिया। उससे ना तो भारत को कुछ फ़ायदा हुआ ना कोई एज मिला। हाँ, पाकिस्तान भी ज़रूर एज मिला, लेकिन फ्यूचर में भी इसकी कोई गारंटी नहीं है कि रशिया पाकिस्तान का सुखोई थर्टी एम के आई नहीं बेचेगा, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। लेकिन अगर आप कोई भी हथियार अगर अमेरिका से ख़रीदते हो तो उसका एक प्रॉपर एजेंडा होता है। मैं बताता हूँ कैसे। अगर अमेरिका से आप ये भी साइन करवा सकते हो कि आप अपना हथियार किसी आपके राइवल कंट्री को नहीं बेच सकते, वो इस तरह की डील भी साइन करता है। इसीलिए F-21 का जो थोड़ा सा अपग्रेडेशन किया गया वो इसलिए किया गया ताकि पाकिस्तान से एज रहे F-21 का, जो पाकिस्तान को F-16 बेचे गए हैं उससे। दूसरी बात, अगर भारत F-21 खरीदता है तो उसका सबसे बड़ा जो फ़ायदा होगा वो ये होगा कि चाइना के पास F-21 या अमेरिकन कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं होगी, उसका काट नहीं होगा। रही बात पा, हम पाकिस्तान को देखकर भारत अब तैयारी नहीं कर रहा है, पाकिस्तान अब भारत की तैयारियां हैं चाइना को देखकर। हम चाइना को लेकर तैयारी अपनी कर रहे हैं, पाकिस्तान को लेकर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान से हम वैसे ही बहुत ज़्यादा एडवांस हैं। सिर्फ एक ही F-16 आ जाए या मान लिया राफेल आ जाएगा, इसी से नहीं, भारत के पास और भी बहुत अच्छे अच्छे हथियार हैं। हमारे बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम एशिया में चाइना की टक्कर का है और कुछ मामले में चाइना से ऊपर भी है। हमारा बैलिस्टिक के साथ साथ ही अन्य प्रोग्राम्स भी मिसाइल्स में लेकर। तो जो ये बात कही जा रही है कि राफेल राफेल को लेने का एक और मैं कारण, दूसरा कारण बता दूँ, वो है राजनीतिक कारण। देखिए, अगर आप सपोज़ करें कि मोदी गवर्नमेंट रिपीट होती है तो क्या होगा? क्या आप इतने एलिगेशंस जो हुए हैं, इसके बावजूद क्या इंडियन गवर्नमेंट राफेल की तरफ़ दोबारा जाएगी? और इतने रिश्तों में खटका जा रहा है, जो आप सूत्रों के हवाले से जो खबर भी निकल के आई है कि कुछ अधिकारियों में आपस में वो तालमेल भी अब नहीं रहा, क्योंकि कहीं टैक्स को लेकर, कहीं कुछ अन्य इशू को लेकर। अगर भारत फ्रांस के साथ जाएगा तो जो प्रक्रिया है वो और ज़्यादा विवादों में चली जाएगी। और वही बात, अगर मान लिया, सपोज़ कीजिए मोदी गवर्नमेंट नहीं रिपीट होती है, मान लिया कांग्रेस रिपीट होती है तो कांग्रेस भी नहीं खरीद पाएगी। लोग कहेंगे कि आपने राफेल के ऊपर इतने सवाल उठाए, आप फिर राफेल खरीद रहे हैं। तो इसलिए भी ये एक कारण हो सकता है। तो दोस्तों, इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि भारत को जो तीसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण जो इंडियन मिलिट्री के पर्सपेक्टिव से मैं देख रहा हूँ, या हमारे जो मिलिट्री एक्सपर्ट देख रहे हैं, वो है दो ऐसे हथियार जो एफ, अगर F-21 मिलता है तो वे लॉकहीड मार्टिन के दो ऐसे हथियार हैं जो भारत को भविष्य में दिए जा सकते हैं, और भारत को बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्चने पड़, करने पड़ेंगे अपनी फिफ्थ जनरेशन पे, फिफ्थ और सिक्स जनरेशन पे भी, और जो आपस में वो आपस में टाइज होंगे वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएँगे। वे दो हथियार हैं, एफ थर्टी फाइव और एफ ट्वेंटी टू रैप्टर। दोस्तों, जो एफ ट्वेंटी टू रैप्टर है ना, उस पर मैं अलग ही वीडियो बनाऊंगा। वो हथियार नहीं है, वो तो एक असासिन है। वो तो ऐसा है कि स्पेशल जगह जाएगा, वो इस्लामाबाद पे उड़ के वहाँ के हर चीज़ की धज्जियाँ उड़ा जाएगा और वापस आ जाएगा चुटकियों में। तो इन दो हथियारों पर भी भारतीय आर्मी की बहुत ज़्यादा ही नज़र है। तो और इसके अलावा भी जो लॉकहीड मार्टिन है, बहुत ज़्यादा पर्या उस पर वो उसका बजट बहुत बड़ा है, वो सालाना बहुत पैसा खर्च करती है रिसर्च डेवलपमेंट पर और अलग अलग हथियार बनाती है। अब उसका बी टू बॉम्बर ही ले लो, उसे बनाने में उसने 400 से 500 बिलियन डॉलर खर्च कर दिए बी टू बॉम्बर को और रैप्टर को भी। अब देख लिए, बड़े चाइना की आर्मी का बजट नहीं इतना, चार चाइना की आर्मी का बजट डेढ़ सौ से ढाई सौ करोड़ के बीच है, इतने में खर्च करते हैं। तो और वो बहुत ही बड़ी कंपनी है, वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी है लॉकहीड मार्टिन। उसका जो उससे भारत को रिसर्च पेपर मिलने में भी बहुत मदद हो सकती है अगर भारत लॉकहीड मार्टिन से हथियार खरीदता है। और आगे भी भारत को बहुत मदद होगी अपने तेजस टू को डेवलप करने में। हालांकि खबर ये भी निकल कर आई है कि जो जनरल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिशियन कंपनी है, जो यूएस कंपनी है, वो तेजस के लिए एक नया ही बिल्कुल एडवांस इंजन भी बना रही है। और वो बता दो कि जनरल इलेक्ट्रिक्स के अंदर इसके आपकी जो लॉकहीड मार्टिन के भी कुछ शेयर्स हैं। तो ये इंटरनल पॉलिटिक्स यही कहती है कि भारत F-21 के लिए ही जाएगा।
हालाँकि आपको अभी भी व्यूज़ के लिए, सब्सक्राइबर के लिए लोग कुछ कुछ बना के दे रहे हैं, लेकिन मैं बिल्कुल आपको इंटरनल पॉलिटिक्स के थ्रू या फिर जो आपको, आप थोड़ा अगर ठंडे दिमाग से देखेंगे, अगर आप फैक्ट्स को मतलब कि जो स्पेसिफिकेशन को अलग रख के जो फैक्ट्स हैं उन्हें जाएँगे तो आपको लगेगा कि F-21 ही एक भारत के लिए रियल कंपैटिबल है। और रही बात इसकी, यार डेवलपमेंट में भी एफ़ ट्वेंटी बिल्कुल ऐसा नहीं है जो देखने में आपको लग रहा है कि एफ़ सिक्सटीन है। इसका जो रडार है वो टू एक्स कर दिया गया है, यानी कि उसकी कैपेसिटी दुगनी कर दी गई है। इसका पेलोड तिगुना कर दिया गया है, यानी जितना पेलोड एफ़ सिक्सटीन लेके जा सकता है उससे ज़्यादा पेलोड F-21 लेके जा सकता है। साथ ही इसका जो जो फ्यूल एफिशिएंसी है वो बहुत ही कम है। आप जो राफेल, आप उसकी बात करते हैं, राफेल को उड़ाने का एक घंटे खर्चा बीस हज़ार डॉलर के करीब है, वहीं एफ़ सिक्सटीन का खर्चा करीबन बारह हज़ार डॉलर है। तो आप समझ सकते हो, ऐसा नहीं है कि ख़राब प्लेन है, बहुत अच्छा प्लेन है और सालों तक अपनी इसने जो एक प्रतिष्ठा है वो बनाए रखी है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लेता रहूँगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Hindi Knowledge show चैनल, और इसे लाइक कीजिए वीडियो को, नहीं पसंद आए डिसलाइक कीजिए, और आप कुछ डिस्कशन करना हो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं। Thank you very much for watching our video. Thank you very much.